Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं 2014 में आई हुई हॉरर मूवी इट फॉलोज को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। इसकी IMDb rating 6.8 out of 10 है और ये रॉटन टमेटो में 96% फ्रेश है। ये मूवी आपको अमेजॉन प्राइम वीडियो पे देखने को मिल जाएगी। मूवी की शुरुआत में हमको एक औरत को दिखाया जाता है जो इधर से उधर बस भाग रही होती है। ऐसा देख के लग रहा होता है कि जैसे कोई उसको डरा रहा है और उसको उसके पीछे दौड़ रहा है या फिर उसका पीछा कर रहा है, मगर कोई क्लियर थ्रेट नहीं दिखाई देता। उसके फादर उसको पूछते हैं कि क्या चल रहा है, मगर वो उनको इग्नोर करती है और घर के अंदर भागते हुए जाती है और गाड़ी की चाबी लेके आती है, जिसको चला के वो बीच के तरफ़ निकल जाती है। जब वो वहाँ होती है, तब उसको उसके फादर का कॉल आता है और वो रोते हुए उनको अपोलोजाइज करती है और अगले दिन उसकी डेड बॉडी बीच पे हमें मिलती है। उसको काफ़ी बुरी तरह से मार डाला होता है और उसका राइट पैर अजीब तरह से मुड़ा हुआ होता है। आगे हमको जे को दिखाया जाता है, जो एक यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट है। वो अपने घर के स्विमिंग पूल में होती है जब उसकी बहन वहाँ आती है और उसको पूछती है कि क्या वो उसके दोस्तों के साथ मूवी देखना चाहेगी, मगर वो मना कर देती है क्योंकि उसको पहले से ही उसका एक लड़के से मिलने का प्लान होता है। आगे उसी दिन वो उस लड़के के साथ डेट पे जाती है और जब वो लोग सिनेमा हॉल के बाहर लाइन में लगे होते हैं, तब जे को एक गेम याद आता है जो वो अपने बहन के साथ खेलती है जब वो लोग बोर होते हैं। गेम का नाम द ट्रेड होता है और गेम की शुरुआत भीड़ में किसी एक इंसान को चुनने से होती है, जिससे वो अपनी ज़िंदगी को ट्रेड करेंगे मतलब एक्सचेंज करेंगे बेसिकली। ये हाइपोथेटिकल सिचुएशन में होता है और जो दूसरा इंसान होता है उसको गेस करना होता है कि उसने किसको चुना है। वो लड़का अपने चॉइस बता देता है क्योंकि जे किसी को गेस नहीं कर पाती है। वो अपनी लाइफ एक छोटे से बच्चे से ट्रेड करना चाहता है क्योंकि उसको इस किसी चीज से परेशानी नहीं है या फिर किसी चीज का टेंशन नहीं है लाइफ में। जे उसे कंफर्ट करती है क्योंकि उसको उसके आईज में काफी ज्यादा दुख दिखाई दे रहा होता है। अब जे की बारी आती है चुनने की और वो लड़का गेस करता है कि उसने येलो ड्रेस पहनी हुई लड़की को चूज करा है जो एग्जिट के पास खड़ी है, मगर जे बोलती है कि वहाँ तो कोई है ही नहीं। जब उसको रियलाइज होता है कि जे किसी को देख ही नहीं पा रही है वहाँ पे खड़े एग्जिट के पास, तो वो एकदम से पैनिक हो जाता है और उसको हॉल से बाहर ले जाता है। जे सोचने लगती है कि वो इतना ज्यादा परेशान क्यों हो गया है अचानक से, और वो कहता है कि वो अंदर से बीमार फील कर रहा था और वो बस बाहर आना चाहता था किसी तरह से, इसलिए उसको वहाँ वो बाहर ले आया था। उसके बाद वो लोग अपने डेट को कंटिन्यू करते हैं जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो। जब वो लोग अपने डिनर को एंजॉय कर रहे होते हैं तो ऐसा देख के लगता है कि जैसे उनको कोई देख रहा है। एक दिन रात में वो लोग कार के अंदर इंटीमेट हो रहे होते हैं, तब वो लड़का गाड़ी के ट्रंक में से कुछ लेने जाता है और जे अंदर ही रहती है, अपने ड्रीम डेट के बारे में बता रही होती है। तभी वो लड़का उसको क्लोरोफॉर्म से बेहोश कर देता है। जब उसको होश आता है तो वो व्हीलचेयर से बंधी हुई होती है एक खाली हॉस्पिटल के अंदर। वो लड़का उसको सॉरी बोलता है और आगे कहता है कि वो उसको चोट नहीं पहुंचाना चाहता। वो बोलता है कि उसने पास्ट में किसी के साथ मेकआउट करा था और उस इंसान ने उसको एक कर्स पास कर दिया था जिससे वो उस एंटिटी को देख सकता है जिसको कोई और नहीं देख पाता है। उससे फ्री होने के लिए उसने अपना कर्स जे को पास कर दिया है जब वो गाड़ी में इंटीमेट हो रहे थे। वो आगे बोलता है कि वो एंटिटी किसी का भी फॉर्म ले सकता है जिसको आप जानते हो या फिर आप नहीं जानते हो या फिर भीड़ में कोई भी इंसान हो सकता है जो आपकी तरफ एकदम ब्लैंकली चलता हुआ आ रहा हो। उसको अवॉइड करना है क्योंकि अगर उसने आपको मार डाला तो वापस से पिछले वाले इंसान के पास कर्स चला जाएगा जो वो लड़का है। तो उसको अपने आप को बचाने के लिए जितना जल्दी हो सके किसी के साथ makeout करना होगा जिससे कि उस पर से कर्स हट जाए और दूसरे इंसान पे चले जाए। इस सब के बीच दो मिनट के बाद ही एक नेकेड औरत अपीयर होती है और जे की तरफ आती है और उस लड़के को मालूम होता है कि वो एंटिटी जल्दी ही जे को मार डालेगी, तो वो जल्दी से व्हीलचेयर दूर लेके जाता है उस औरत से और गाड़ी में चला के जे के साथ वो दोनों वहां से भागते हैं अपनी जान बचाने के लिए। घर पे जे की बहन अपने दोस्तों के साथ बाहर बैठी हुई कार्ड्स खेल रही होती है जब वहाँ जे और उसका दोस्त वहाँ आते हैं। वो लोग देख के डर जाते हैं जब वो लोग देखते हैं कि वो लड़का जे को वहाँ ऑलमोस्ट नेकेड हालत में सड़क पे छोड़ के चला गया है। वो लोग भाग के जे के पास जाते हैं जिससे कि वो पुलिस को बुला सके और पुलिस वहाँ आती है और इन्वेस्टिगेट करने लगती है। जे इनको बताती है कि क्या हुआ है और ये भी कि उसको मालूम है कि वो लड़का कहाँ रहता है, मगर उसने कभी अंदर से उसका घर नहीं देखा है क्योंकि वो अपने घर से एम्बेरस्ड होता था। मगर पुलिस को उस लड़के को ढूंढने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही होती है क्योंकि उसने अपना फेक आइडेंटिटी का इस्तेमाल करा हुआ होता है घर को रेंट करने के लिए। उसने सारी चीजें अच्छी तरह से प्लान करी हुई थी जिससे कि एक बार जब वो अपना पास कर दे कर्स तो उसको वापस से ट्रेस करना इम्पॉसिबल हो जाए। अजीब चीजें होने लगती हैं जे के साथ। जब वो अपने प्रोफेसर के लेक्चर को सुन रही होती है तो उसको एक बूढ़ी सी औरत हॉस्पिटल गाउन पहने हुए उसके तरफ आती हुई दिखाई देती है। वो डर के क्लास से निकल जाती है मगर उसको वो औरत उसके पीछे फिर से दिखाई देती है। वो और ज्यादा डर जाती है जब वो रियलाइज करती है कि उसको कोई और नहीं देख सकता। वो वहां से भाग के आइसक्रीम की दुकान पे जाती है जहां उसकी बहन और उसका फ्रेंड पॉल काम करते हैं। पॉल जय के बचपन का दोस्त होता है जिसको जय पे क्रश होता है, मगर जय ने उसको भाई के तरह ही हमेशा देखा था। जय उन दोनों को बताती है सारी अजीब चीजें जो उसके साथ हो रही हैं और उसके बारे में वो लोग बात करते हैं। उसका डर शांत करने के लिए उसकी बहन पॉल और उसके एक और दोस्त डिसाइड करते हैं कि वो लोग रात में उसके साथ ही रहेंगे। जे को नींद आने में बहुत ज्यादा मुश्किल हो रही होती है तो वो टीवी देखने के लिए जाती है जहां पॉल ऑलरेडी टीवी देख रहा होता है लिविंग रूम में। जब वो लोग अपने पुराने दिनों को याद कर रहे होते हैं कि उसको किचन में से कुछ अजीब आवाजें आती हैं। पॉल देखने के लिए जाता है जहां उसको एक खिड़की टूटी हुई दिखाई देती है मगर वहां कोई भी नहीं होता। वो ऊपर जाता है बाकियों को जगाने के लिए और जे वहीं पे रुकती है लिविंग रूम में। थोड़ी देर बाद जे किचन को देखने के लिए जाती है जहां उसको हाफ नेकेड औरत पी करते हुए उसके तरफ आते हुए दिखाई देती है। वो बुरी तरह से डर चुकी होती है और अपने रूम में भागते हुए जाती है अपने के लिए। पॉल और उसकी बहन उसके पीछे ऊपर आते हैं और उसको दरवाजा खोलने को बोलते हैं। वो उनको बताती है कि उसने एक लड़की को किचन में देखा है मगर उसकी बहन को विश्वास नहीं हो रहा होता। थोड़ी देर बाद उसकी दूसरी दोस्त भी दरवाजे पे आती है और जब वो खोलती है तो जे उसको एक लंबा सा आदमी जिसके काली आईज होती हैं उस वो दिखाई देता है तो वो खिड़की से कूद जाती है और वो खिड़की बेसिकली प्लेग्राउंड में जाती है। उसके दोस्त भी उसके पीछे वहां उसको फॉलो करते हुए आते हैं। कंसर्न होके उसकी बहन उसको ज़ोर से हग कर लेती है। वो अपनी बहन को याद दिलाती है कि वो अपनी माँ को इसके बारे में कुछ भी नहीं बताएगी, क्योंकि वो पक्की तरह से फ्रीक आउट हो जाएँगी या फिर उस पर विश्वास नहीं करेंगी। जब अपनी बहन को हग करना छोड़ती है, जब उसको एक आदमी उसकी तरफ़ आता हुआ दिखाई देता है। वो डर जाती है सोच के कि वो एक और एंटिटी होगा, मगर शांत हो जाती है जब वो रियलाइज़ करती है कि वो उसका दोस्त है और बाकी सारे भी उसको देख सकते हैं। वो एक्चुअली में ग्रेग होता है और वो ग्रेग जो है वो जे का क्लासमेट और पड़ोसी है, जो काफ़ी ज़्यादा केयरफ्री ज़िंदगी जीता है और उसको किसी भी चीज़ से डर नहीं लगता। जे उसको बोलती है कि उसको उस लड़के को ढूंढना होगा और ग्रेग उनको लिफ्ट देने का डिसाइड करता है। अगले सुबह वो लोग घर आते हैं जहाँ वो लड़का रहा करता था। अंदर से देखने पे अंधेरा सा होता है क्योंकि खिड़कियों पे लकड़ियाँ और न्यूज़पेपर लगी हुई होती हैं। खाली बॉटल्स को भी लटकाया गया होता है खिड़कियों से और वो लड़का खाली बॉटल्स को खिड़कियों पे से इसलिए लटकाता है जिससे कि वो एक ट्रैप बना सके, जिससे उसको मालूम चल जाए कि जब वो एंटिटी आ रही होगी। पॉल आर्टिक में जाता है जहाँ उसको एक मैगजीन मिलता है और पेजेस पलटने पे उसको उस लड़के को एक लड़की के साथ खड़ा हुआ एक फ़ोटो में वो देखता है। जे वो स्कूल पहचान लेती है जिसमें वो पढ़ता है क्योंकि उसने जो जैकेट फ़ोटो में पहना हुआ होता है उसकी वजह से। वो लोग स्कूल में जाके उसका असली नाम और एड्रेस का पता लगाते हैं और उसके एड्रेस पे जाते हैं। जे सरप्राइज़ होती है जब एक औरत दरवाज़ा खोलती है। वो वही नेकेड औरत होती है जिसको उसने उस दिन खाली वाले हॉस्पिटल बिल्डिंग में देखा था, जहाँ वो लड़के ने उसको व्हीलचेयर से बांधा हुआ था और मालूम चलता है कि वो औरत उस लड़के की माँ है और जो नेकेड औरत है उस खाली बिल्डिंग वाली, उसने बस उस एंटिटी ने बेसिकली उसकी माँ की शक्ल को कॉपी करा हुआ था। वो लोग फाइनली उस लड़के से बात कर पाते हैं और वो बताता है कि वो अभी भी एंटिटी को देख सकता है। तभी उसने जे को बोला था कि वो जितना जल्दी हो सके किसी और को कर्स दे दे। वो आगे ये भी बोलता है कि अगर उस एंटिटी ने जे को मार डाला तो वो कर्स वापस उस पर आ जाएगा, जिसके बाद वो लाइन से पीछे की तरफ़ जाने लगेगा उस पहले वाले इंसान के पास जहाँ से ये सब शुरू हुआ था। वो जे को सॉरी भी बोलता है और बताता है कि उसको ये कर्स तब मिला था जब वो बार में एक औरत से मिला था। वो उसको ये भी बोलता है कि जब वो किसी को उसके तरफ़ आते हुए देखेगा तो वो वहाँ से भागे। बाद में ग्रेग डिसाइड करता है कि वो उसको अपने फैमिली वाले घर में लेके जाएगा, जहाँ उसके फादर उसको हंटिंग के लिए ले जाया करते थे बचपन में। जे की बहन उसको पूछती है कि उसने सोचा है कि उसको कर्स किसको पास करना है जिसपे जे ऐसा करने के लिए बिल्कुल भी रेडी नहीं होती और बहुत ज़्यादा हिचकिचा रही होती है। वहाँ जाके घर में जय खाली बॉटल्स को खिड़की पे लगाती है जिससे उसको आवाज़ें आ जाएँ जब कोई आ रहा हो। दोपहर में ग्रेग स्टॉक रूम में अंदर जाता है और गन लेके आता है और जय को उसको चलाना सिखाता है जिससे कि वो खुद को बचा सके। आगे वो सारे लेक पे रिलैक्स कर रहे होते हैं जब एंटिटी जिसने जे के फ्रेंड का फॉर्म लिया हुआ होता है वो उसके बाल को पकड़ लेता है। जे की बहन ये देख के थोड़ा सरप्राइज़ होती है कि उसके बाल ऊपर हो रहे हैं, मगर उसको वहाँ कोई भी दिखाई नहीं दे रहा होता। पॉल कुर्सी से अंदाजे में उस एंटिटी को मारता है, मगर वो उसको वापस से बेहोश कर देता है और उसके पेट पे मार्क छोड़ देता है। वो सारे भागते हैं स्टॉक रूम में छिपने के लिए और जे गन निकालती है और उस एंटिटी पे गोली चलाती है, मगर वो दोबारा से खड़ी हो जाती है। जब वो दरवाज़ा बंद कर देते हैं तो उनको वहीं लंबा वाला आदमी आता हुआ दिखाई देता है, खिड़की से बेसिकली ऐसे पास करता हुआ। तभी दरवाज़ा टूट जाता है।
ग्रेग टूटे हुए जगह से देख के दरवाजा खोलने को बोल रहा होता है, मगर वो लोग मना कर देते हैं क्योंकि वो चीज बाहर ही होती है जो जे को चोट पहुंचाना चाहती है। ग्रेग के जाने के बाद जे दरवाजे के पास आती है, मगर उसको देख के सरप्राइज होता है कि उस एंटिटी ने एक छोटे से बच्चे का फॉर्म ले लिया होता है जो उसके घर के पास ही रहता है। वो भागते हुए बाहर जाती है और ग्रेग की गाड़ी को लेके वहाँ से निकल जाती है जब वो एंटिटी ने एक औरत का फॉर्म लिया हुआ होता है और वो उसके पीछे पीछे उसको दिखाई देती है। कुछ टाइम बाद वो कॉर्नफील्ड में अपनी गाड़ी को क्रैश कर देती है। जे को जब होश आता है तो वो हॉस्पिटल में होती है और उसका हाथ में फ्रैक्चर हुआ हुआ होता है। वो अपने आसपास देखती है तो उसको पॉल और ग्रेग पास में ही सोते हुए दिखाई देते हैं। वो आखिरकार ग्रेग के साथ मेकआउट करने का डिसाइड करती है कर्स को पास करने के लिए और ग्रेग किसी और लड़की को वो पास कर देगा। ऐसा करे हुए काफी दिन बीत गए होते हैं और ग्रेग को अभी भी वो एंटिटी दिखाई नहीं दे रही होती, तो उसको लगने लगता है कि शायद ये चीज उतनी भी ज्यादा बुरी नहीं है जितना सबको लग रहा होता है। एक रात जब जय अपनी खिड़की से बाहर देख रही होती है तो उसको ग्रेग ब्लैंकली वॉक करता हुआ दिखाई देता है। बाद में वो एक पत्थर से अपने घर की खिड़की को तोड़ देता है जिससे कि वो अंदर जा सके। जे एकदम से रियलाइज करती है कि वो एक्चुअली में एक एंटिटी है जो ग्रेग की तरह दिख रहा होता है। वो ग्रेग को कॉल लगाने की कोशिश करती है मगर वो आउट ऑफ रीच होता है तो वो तुरंत ही उसके घर की तरफ भागती हुई जाती है। वहाँ जब वो ऊपर जाती है तो उसको ग्रेग की हाफ नेकेड माँ दिखाई देती है उसके कमरे के दरवाजे पे बेहोश पड़ी और वो ग्रेग को मना करने की कोशिश करती है कि वो दरवाजा ना खोले, मगर देर हो चुका होता है क्योंकि जैसे ही ग्रेग दरवाजा खोलता है तो वो एंटिटी उस पर कूद के उसको मार डालता है। जे काफी डरी हुई होती है जब वो उस एंटिटी को ग्रेग की डेड बॉडी के साथ मेकआउट करता हुआ देखती है और वो तुरंत वहाँ से भागती है और वो एंटिटी उसको फॉलो कर रहा होता है। वो रोते हुए वुड्स के तरफ गाड़ी लेके निकल जाती है जहाँ वो रात गुजारने के लिए सोचती है और जब वो उठती है तो वो पास में ही बीच पे वॉक करते हुए जाती है जहाँ उसको तीन आदमी बोट पे दिखाई देते हैं। वो अपने कपड़े उतार के पानी में चली जाती है। बाद में वो रोते हुए हमको घर आते हुए गाड़ी में दिखाई देती है। मालूम चलता है कि वो उन आदमियों को कर्स पास नहीं कर पाई थी क्योंकि उस एंटिटी ने उसको वहाँ भी फॉलो कर लिया था। वापस घर में पॉल आता है जैसे मिलने के लिए और कन्विंस करता है कि वो उसके साथ मेकआउट करके उसको कर्स पास कर दे, मगर वो मना कर देती है ऐसा करने को क्योंकि उसको नहीं मन होता कि वो पॉल को किसी भी तरह से हर्ट करे। जिसके बाद पॉल अपनी फीलिंग्स को कन्फेस करता है उसके लिए और पूछता है कि उसने ग्रेग के साथ मेकआउट क्यों करना चूज करा। जय बोलती है कि उसको लगा था कि ग्रेग सही रहेगा क्योंकि उसको डर नहीं लगता। पॉल ने पहले जे को मदद करने का ऑफर करा था, तभी उसको बुरा लगा था जब उसने ग्रेग के साथ मेकआउट करा था उसकी जगह। फाइनली पॉल उस एंटिटी को खत्म करने का तरीका सोचता है और प्लान ये होता है कि इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस का इस्तेमाल करके वो लोग इलेक्ट्रिक्यूट करेंगे पानी में उसको डाल के। जब वो लोग गाड़ी से निकल रहे होते हैं तो जे को एक नेकेड आदमी छत पे दिखाई देता है। उस एंटिटी ने उसके मरे हुए फादर का फॉर्म लिया हुआ होता है जो छत पे होता है बेसिकली। वो सारे खाली पड़े हुए स्विमिंग पूल में आ जाते हैं। जब वो छोटे हुआ करते थे तब वो लोग वहाँ जाया करते थे। वो लोग वहाँ पे हर चीज सेट करते हैं और एंटिटी के वहाँ आने का इंतजार करने लगते हैं और जे पानी के अंदर जाती है। कुछ ही समय बीता हुआ होता है और वो एंटिटी जय के डेड फादर का ही फॉर्म लिए हुए वहाँ आती है। वो अपने दोस्तों को ये नहीं बताना चाहती है, खासकर अपनी बहन को, क्योंकि वो लोग पक्का से फ्रीक आउट हो जाएंगे। वो लोग जय को इशारा करके बताने को बोलते हैं कि वो एंटिटी एग्जैक्टली कहाँ है, क्योंकि वो लोग उसको देख नहीं पा रहे होते। एंटिटी उनके प्लान को रियलाइज कर लेता है और वो अप्लायंस को जय की तरफ फेंकता है। सेटअप फेल हो जाता है लकीली और जय को करंट नहीं लगता, मगर उसको सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही होती है क्योंकि उसको पानी के अंदर ही छुपा हुआ होना होता है एंटिटी से बच के, क्योंकि वो अभी भी उस पर अप्लायंसेस फेंक रहा होता है। मगर पॉल गलती से अपने एक दोस्त को हर्ट कर देता है जब वो गोली चलाता है एंटिटी पे, जिसको वो एक्चुअली में देख नहीं पा रहा होता। उनके लिए स्ट्रगल होता है क्योंकि जो इंसान को देख ही ना पा रहा हो उनसे वो कैसे लड़ेंगे। फिर भी वो लोग चाहते हैं कि जय की सफरिंग खत्म हो जाए, उसके लिए वो लोग डटे रहते हैं। जय की बहन एक ब्लैंकेट लेके उस एंटिटी के ऊपर फेंकती है और वो सक्सेसफुल हो जाता है और पॉल उसके सर पे एग्जैक्टली गोली मारता है, जिसकी वजह से वो पूल के अंदर गिर जाता है। जैसे ही जय पानी से निकल रही होती है कि वो उसको अचानक से उसका पैर से पकड़ लेता है और पॉल दोबारा से गोली चलाता है और इस बार वो मारा जाता है क्योंकि जय को पानी का पूरा रंग बदलता हुआ लाल में दिखाई देता है। फाइनली जय पॉल के साथ मेकआउट करने का मान जाती है। उसको जय पसंद होती है, इसलिए वो अपने लाइफ तक को रिस्क करने के लिए तैयार रहता है। उसके बाद पॉल उस जगह जाता है जहां उसको प्रोस्टिट्यूट्स मिलते हैं, जिनके पास वो अपना प्लान एग्जीक्यूट करने का सोचता है, कर्स पास करने का। बेसिकली मूवी खत्म होती है और हमको दिखाई देता है कि जय और पॉल हाथ पकड़ के सड़क पे वॉक कर रहे हैं और वो एंटिटी उनको फॉलो करता हुआ हमको उनके पीछे दिखाई देता है और मूवी खत्म हो जाती है। अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो then do like the video, subscribe to my channel. Thanks for watching, bye.